अगल नाथिक अब्भास आए अब्भास इंजिनियर इंकर्शन इंडिस्ट्री इंड्री इम वर्किंग इन दुबाइ यूए वेल्कम तो माइ यूट्यूब चैनल अब्भास लेक्ट्रो मेकैनिकल चलिये शुरू करते हैं आजका टोपिक What is chemical anchor? Chemical anchor क्या है? And chemical anchor and mechanical anchor में क्या difference है? And anchor pull out test मतलब जो anchor हम यूज़ कर रहे हैं वो कितने केजी तक load से अंकर सकता है? उसकी testing कैसे करते हैं? चलिए बात करते हैं सबसे पहले mechanical anchor की इससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को भी तक भी सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब कर दीजे और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि हमारे आने वाली new video का notification आपको मिल सके सबसे पहले तो mechanical anchor जैसे योनिफिक्स और फासनर रावल बोल्ट फिक्स बोल्ट वाल प्लग एक्सेक्टरा mechanical anchor होते हैं जिनका यूज हम pipe support, cable tray support, duct support, slab support, इसके folding support एक्सेक्टरा में करते हैं इन anchor को हम fix करने के बाद punching tool या wrench की help से concrete में strong करते हैं फिर उसमें thread road, nut, screw, एक्सेक्टरा tight करते हैं चलिए अब बात करते हैं chemical anchor की chemical anchor दोस्तो एक टाइप का chemical होता है जिसका यूज, यूनिफिक्स, फासनर, fix bolt, wall plug, एक्सेक्टरा की जगा करते हैं जैसे की आप पिक में देख सकते हैं ये देखने में silicone की तरह होता है इसको silicone gun की help से thread road के size के according drill से hole करके hole में chemical डालते हैं फिर उस hole में thread road, bolt, एक्सेक्टरा डाल देते हैं नौ लेट्स डिसकस डिफरेंस बिट्विन chemical anchor और mechanical anchor नमबर वन, chemical anchor, mechanical anchor से जदा strong होते हैं नमबर टू, chemical anchor की life mechanical anchor से जदा होती है नमबर त्री, mechanical anchor एक टाइम के बाद corrosion पकड़ लेते हैं जबकि chemical anchor में corrosion का कोई chance ही नहीं होता नमबर फूर, chemical anchor can fix easily compared to mechanical anchor चली अब बात करते हैं anchor pull out test की anchor pull out test हम pull out machine की help से करते हैं anchor pull out test mechanical and chemical anchor का same होता है हमने हमारे एक project पर chemical anchor का use किया है जिसका test हमने 450 kg पर किया था इस वीडियो के दुआरा आप pull out test easily समझ सकते हैं इसाप बात कर देて oॅवेडियो का ना झाल सकते हैं 400 kg 400 400 kg 400 4.5 450 kg अगर आपको लगता है कि हमारा ही वीडियो आपके साथ साथ आपके फेंड्स के लिए भी हैलफुल होगा तो उनको भी शेयर करना मत भूलेगा थेंक्स फूर वोचिंग क्सुट